Hello friends, welcome to Farheen का किचन। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू मटर की सब्ज़ी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। डेढ़ सौ ग्राम हरी मटर है, तीन आलू इसे मोटा कट कर लें। दो प्याज, हरी धनिया की डंठल, छः से सात लाल मिर्च है, इसे आप कम कर सकते हैं। एक दालचीनी, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, चार लौंग, एक चम्मच ज़ीरा है, एक टमाटर है। अब प्याज को, हरी धनिया को, टमाटर को, मिर्चे को, लौंग को और गरम मसाले को, इन सबको मिला के हम एक साथ पानी डाल देंगे और फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। उसके बाद हम पैन में डाल देंगे तेल। तेल मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया इसमें। तेल गरम हो जाए तो हम डाल देंगे एक चम्मच ज़ीरा। ज़ीरे से जब अच्छी सी इसमें आने लग जाए तो हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच रेड चिली पाउडर और डाल देंगे सारा जितना पिसा हुआ मसाला है वो। इसे मिक्स कर दें। इसे हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसे चला देंगे अच्छे से। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें स्वादानुसार नमक। मिला दें इसको। फिर हम इसमें डाल देंगे एक चुटकी हींग और डाल देंगे हम इसमें फ्रेश मटर। अब मटर को हमें तब तक भूनना है जब तक ये हल्की सी नरम नहीं हो जाती। मिक्स कर दें। फिर हम डाल देंगे इसमें आलू। इसे भी मिक्स कर दें अच्छे से। इन्हें हमें भूनना है। चलाते रहें इसको। उसके बाद हम इस पर लगा देंगे ढक्कन। फ्लेम को तेज़ ही रखेंगे। इसे हम हमें मसाले को सूखने तक ही भूनना है। चला दें इसको। मसाला थोड़ा सा सूख चुका है तो हम इसमें डाल देंगे वन थर्ड स्पून धनिया पाउडर। मिक्स कर दें इसको। बीच में मैंने दो मिनट के लिए ढक्कन लगाया था। ढक्कन हटाएँगे। मसाला पूरी तरह से भुन चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे आधा ग्लास तक पानी। मिक्स कर दें इसको। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है।
अब हमें फ्लेम को लो कर देना है और इसको ढक करके 10 मिनट के लिए पकाना है। तब तक हमारे सारे आलू गल जाएँगे अच्छी तरह से। 10 मिनट बाद देखिए ये इस तरह से हो चुका है। सब्ज़ी हमारी लगभग तैयार है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कसूरी मेथी और थोड़ा सा फ्रेश धनिया पत्ती। मिक्स कर दें इसको। सब्ज़ी हमारी पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। तो इसे गर्मा गर्म अब सर्व करें। ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो पसंद आया तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.